प्यारे बच्चों, GH SUCCESS HINDI CLASSES में आप सबका स्वागत है। इस, इसके पहले के दो वीडियो में हम सूरदास के पद के व्याख्या आपको सबको बतलाए हैं। अब तीसरा पद है किलकत कान घुटुरवन आवत, इसका अर्थ बताने जा रहे हैं। बच्चों एक चीज आप लोग ध्यान से सुन लीजिए, Hindi का अर्थ बोले तो मतलब कि व्याख्या, क्योंकि एग्जाम में व्याख्या करके पूछा जाएगा। जैसे प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए और काव्य का सौंदर्य लिखिए। जो हम अर्थ बताएंगे मतलब वो व्याख्या कर रहे हैं, ठीक है ना बच्चों। इसमें कंफ्यूजन मत होइएगा, ध्यान सुनिएगा। इस पद में श्री कृष्ण जी, इस पद में सॉरी बच्चों, इस पद में सूरदास जी श्री कृष्ण के बाल लीलाओं का वर्णन किए हैं, उनके बचपन की सुंदरता का वर्णन किए हैं, उनके नटखटपन का वर्णन किए हैं। तो जैसा कि आप सबको पता, सूरदास जी बाल लीलाओं के वर्णन में बहुत ही सिद्धहस्त थे। सिद्धहस्त मतलब बच्चों बहुत ही प्रगाढ़, उनके मतलब बाल लीला वर्णन बहुत ही अत्यंत सुंदर प्रस्तुत हुआ है। आगे देखते हैं हम लोग। किलकत कान्ह घुटुरवन आवत, श्री कृष्ण जी किलकत किलकारी करते हुए यानी किलकारी मारते हुए, कान्ह माने श्री कृष्ण, कान्ह माने श्री कृष्ण, श्री कृष्ण जी किलकारी करते हुए, किलकत माने किलकारी करते हुए, घुटुरवन माने घुटनों के बल, आवत माने आते हैं। श्री कृष्ण किलकारी मारते हुए घुटनों के बल आवत आ रहे हैं। फिर से देखिए, किलकत कान्ह घुटुरवन आवत, कान्ह माने श्री कृष्ण, श्री कृष्ण जी किलकारी करते हुए या किलकारी मारते हुए घुटनों के बल आवत माने आ रहे हैं, घुटुरवन माने घुटनों के बल। मणिमय कनक नंद के आंगन, नंद के हम नंद जी के आंगन, कैसा है नंद जी का आंगन? मणिमय माने मणियों से युक्त, कनक माने सोना यानी स्वर्ण, हम सोना को स्वर्ण कहेंगे यहाँ पे। मणियों से युक्त और सोने से बने यानी स्वर्ण से बने, मणियों से युक्त और स्वर्ण से बने नंद जी के आंगन में, नंद के आंगन माने नंद जी के आंगन में बिंब पकड़बे धावत, श्री कृष्ण जी अपने ही परछाई को, बिंब माने परछाई, अपने ही परछाई को पकड़बे माने पकड़ने के लिए, धावत माने दौड़ते हैं, अपने ही परछाई को पकड़ने के लिए दौड़ते हैं।
कबहु निरख हरि आप छाह को, कबहु माने कभी, कभी वो अपनी परछाई को पकड़ने के लिए दौड़ते हैं, कभी निरख हरि आप छाह को, हरि माने यहाँ पे श्री कृष्ण, हरि माने ईश्वर होता है, लेकिन यहाँ Soordas जी के प्रभु यानी ईश्वर कौन है? श्री कृष्ण है, इसलिए यहाँ हरि मतलब श्री कृष्ण। हरि आप छाह को माने श्री कृष्ण जी, आप माने अपने ही, छाह को माने परछाई को, श्री कृष्ण अपने ही छाह माने परछाई को, श्री कृष्ण अपने ही परछाई को निरख माने देखकर, निरख माने देखकर, श्री कृष्ण जी अपने ही परछाई को देखकर कर सौ पकड़न चाहत, कर माने हाथ, पकड़न माने पकड़ना चाह, पकड़ना चाहत माने चाहते हैं, अपने हाथ को पकड़ना चाहते हैं। फिर से देखिएगा इस लाइन को, हरि हा आप छाह को, श्री कृष्ण जी अपने ही परछाई, छा माने परछाई, अपने ही परछाई को निरख माने देखकर, श्री कृष्ण जी अपने ही परछाई को देखकर देखकर करसो पकड़न चाहत, उसे पकड़ना चाहते हैं। कर माने हाथ, उसे हाथ से पकड़ना चाहते हैं। करसो माने हाथ से, पकड़न चाहत पकड़ना चाहते हैं। किलक हसत राजत द्वय दतिया पुण्य पुण्य तिह अवगाहत। किलक हसत माने किलकारी मारते समय, किलक बच्चे किलकारी करते हैं ना, वही मतलब जब वो हंसते हैं तो किलकारी कहा जाता है उनको, वही किलक हसत माने किलकारी मारते समय, राजत माने सुशोभित हो रही है, द्वय माने दो, दतिया माने दांत, किलकारी मारते हुए श्री कृष्ण के आगे के दो दांत राजत माने सुशोभित हो रही है। फिर से देखिएगा, किलक हसत माने किलकारी मारते समय, राजत माने सुशोभित हो रही, द्वय दतिया माने दोनों दांत, श्री कृष्ण के आगे के दोनों दांत किलकार किलकारी मारते हुए श्री कृष्ण के आगे के दोनों दांत सुशोभित हो रहे हैं, राजत माने सुशोभित हो रहे हैं। पुण्य पुण्य तिह अवगाहत, पुण्य पुण्य माने बार बार, तिह माने उनको, अवगाहत माने दिखलाते हैं, और बार बार उनको दिखलाते हैं, अवगाहत माने दिखलाते हैं, पुण्य पुण्य माने बार बार, तिह माने उनको, और बार बार उनको दिखलाते हैं। कनक भूमि पर कर पग छाया, सोने सोने से बने भूमि पर यानी स्वर्ण से बने भूमि पर, कर माने हाथ, पग माने पैर, छाया माने परछाई, प्रतिबिंब, सोने से यानी स्वर्ण से बने भूमि पर श्री कृष्ण के हाथ और पैरों की छाया यानी परछाई, यह उपमा एक राजत, यह एक ऐसी उपमा की तरह प्रतीत होती है, यह उपमा एक, एक माने एक, यह एक ऐसी उपमा की तरह प्रतीत होती है मानो कि करी करी प्रतिपद प्रति, प्रतिमन प्रतिमन माने प्रत्येक मड़ियों में, प्रतिमन माने प्रत्येक मड़ियों में प्रतिपद। यहाँ पे बच्चों देखिए पद माने पैर होता है, लेकिन इसको हम इस लाइन को अच्छे से सुनते हैं। मानो प्रत्येक मड़ियों में, प्रतिमन माने प्रतिमन प्रत्येक, मन माने मणि में, मानो प्रत्येक मड़ियों में बैठने के लिए श्री कृष्ण के श्री आ, उन, उन उनके बैठने के लिए, मानो प्रत्येक मड़ियों में उनके बैठने के लिए वसुधा माने पृथ्वी, वसुधा माने पृथ्वी, बैठने के लिए पृथ्वी ने कमल बैठकी साजत, कमल की बैठकी सजा दिया हो, माने बैठकी माने आसन, पृथ्वी ने कमल का आसन सजा दिया हो। फिर से इस लाइन को सुनिएगा। कनक भूमि पर कर पग छाया, सोने की भूमि पर श्री कृष्ण के हाथ और पैरों की छाया, यह उपमा एक राजत, यह एक ऐसी उपमा की तरह, राजत माने सुशोभित होना, लेकिन यहाँ सुशोभित होना ना मतलब प्रतीत होती है, प्रतीत लगाएंगे। यहाँ एक ऐसी उपमा की तरह प्रतीत होती है, मानो कि प्रतिमन माने प्रत्येक मड़ियों में श्री कृष्ण के बैठने के लिए, मानो प्रत्येक मड़ियों में श्री कृष्ण के बैठने के लिए वसुधा माने पृथ्वी ने कमल बैठकी साजत, कमल का आसन, बैठकी माने आसन, बैठकी माने आसन, कमल का आसन सजा दिया, साजत माने सजा दिया हो। बाल दशा सुख निरख जसोदा, श्री कृष्ण के बाल, श्री कृष्ण के, श्री कृष्ण के बाल दशा का सुख देखकर, निरख माने देखकर, बाल दशा सुख, श्री कृष्ण के बाल दशा के सुख को देखकर, श्री कृष्ण के बाल दशा के सुख को निरख माने देखकर, जसोदा माता यशोदा, पुण्य पुण्य नंद बुलावत, पुण्य पुण्य माने बार बार, नंद माने नंद जी को, बुलावत माने बुलाती हैं, बार बार नंद जी को बुलाती हैं। नंद जी मतलब यहाँ पे श्री कृष्ण के पिता का नाम नंद था, ठीक है ना बेटा। जसोदा उनकी माता थी श्री कृष्ण की। तो फिर आगे देखते हैं हम इसको। अचर और अचरातर ले ढाक, और माता यशोदा अब अचरातर माने अपने आंचल के नीचे, ले ढाक माने ढक कर, और माता यशोदा श्री कृष्ण को अपने नहीं, और माता यशोदा अपने आंचल के नीचे ढककर, अचरातर ले ढाक, अपने आंचल के नीचे ढककर सूर के प्रभु, सूरदास के प्रभु श्री कृष्ण को, सूरदास के प्रभु कौन है? श्री कृष्ण, मैंने जैसे पहले ही बताया था, सूर के प्रभु माने सूरदास के प्रभु श्री कृष्ण को दूध पियावत, दूध पिलाती हैं।
बच्चों, ये आपका पद समाप्त हुआ। अब देखिए, आपको हम एक बात बताए थे कि Soordas के पद में काव्यगत सौंदर्य में सभी चीजें लगभग कॉमन हैं। आप भाषा, जैसे कि बच्चों आपको मैं बता दूं, पहले दोहे मैंने भाषा बताया था। भाषा क्या है? ब्रज है, छंद गेय पद है, रस भक्ति है, अलंकार रूपक, अनुप्रास। इसमें अनुप्रास मैंने बताया, हर Soordas के हर पद में अनुप्रास आपको मिल जाएगा। भाषा सब ब्रज ही है, छंद सभी गेय पद ही हैं, सारे पद में यही आपका कॉमन है। रस में यहाँ उसमें भक्ति, इसमें वात्सल रस होगा। कितना होगा? क्योंकि श्री कृष्ण बचपन का इसमें वात्सल रस होगा। बच्चों क्या होगा? वात्सल रस, क्योंकि इसमें श्री कृष्ण के बचपन का वर्णन किया गया है, ठीक है ना। कभी वात्सल्य वर्णन होगा, कभी भक्ति रस होगा, कभी ए, क्या क्या कहते हैं बच्चों, श्रृंगार, वियोग श्रृंगार का वर्णन होगा। ऐसे जैसे पद आते हैं उसी हिसाब से रस हो जाते हैं, बाकी सारे चीजें सेम होंगी। ठीक है बच्चों, अब अगले पद का अगले वीडियो में आपसे हम मिलते हैं। ओके, ओके, thank you. और आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।